जय माँ मरी आप सभी को। मरही मां उपासक में आप सबका स्वागत है। आशा करता हूँ माता मरी कृपा आप सब पर बनी रहे। आज मैं आपके लिए एक एक दिवसीय साधना लेकर के आया हूँ, जो है औजार बांधने की। अब समझना ये औजार बांधना क्या होता है। आपने जवारे निकलते देखे हैं? बिल्कुल। आपने देखा होगा कई लोग त्रिशूल, बाना, साठ मारते हैं, उनको कुछ नहीं फील होता, चाहे वो सवारी में हो चाहे बिना सवारी के मारे, कुछ भी फील नहीं होता। इसलिए वीडियो को एंड तक देखना, मंत्र भी है इसमें लास्ट में, ठीक। तो <clears throat> उसमें क्या होता है कि उनको कुछ नहीं लगता, कुछ भी नहीं लगता। अब क्यों कुछ नहीं लगता, आपने कभी सोचा इस चीज़ के बारे में? क्यों? क्योंकि सारे जो बोलना चाहिए कि शस्त्र हैं देवी शक्ति के, देवता शक्ति के, वो सब बंधे हुए होते हैं। जैसे गुजरात वगैरह में आपने देखा होगा जिसको माता मसानी मेलडी की सवारी बोलते हैं, ठीक, वो आ रही है तो वो खूब सारे कांटे वाले मार रहा है और कांटे वाली चप्पल पहन रहा है, ठीक। कई लोग कांच खा लेते हैं, कई लोग कढ़ाई से तेल ऐसे निकाल रहे हैं, तो वो कैसे हो जाता है? वो एक्चुअली क्या होता है, तंत्र मंत्र के ज़रिए अभिमंत्रित किए जाते हैं ये सारी चीज़। और ये सारी चीज़ कब अभिमंत्रित की जाती है? ग्यारस में एक दिवसीय। तो <clears throat> अपन इसको कैसे करेंगे ये बता रहा हूँ। इसमें कौन कौन से देवता चलते हैं? इसमें दो देवता चलते हैं, पहले भैरव जी, दूसरे हनुमान जी, दोनों रुद्र अवतार हैं, ठीक। अब आपको करना क्या है इसके लिए, जितने भी अस्त्र शस्त्र हैं आपके, अगर आप ग्रामीण आपका दिवाला है या दरबार है तो आपने देखा होगा तलवार होगी, बाने होंगे, त्रिशूल होंगे, माता की चप्पल होगी कांटे वाली, साठ होंगे मारने के लिए पीठ में, उस पर कांटे वगैरह निकले रहते हैं। बहुत सारे ऐसे आपके पास औजार होंगे। सारे औजारों को ग्यारस की सुबह, एकादशी की सुबह धो लीजिए, प्रॉपर पूरे अच्छे से उसको धोइए, पूरे अच्छे से उसको साफ़ करिए। साफ़ करने के बाद आप उसको सूखने के लिए रख दें। हल्का हल्का उसमें तेल या फिर हल्का हल्का घी लगा दें। जब शाम हो उसको एक लाल कपड़े पर रखें, लाल कपड़े पर रखें सारे औजारों को, ठीक। उसको हवन की जो धूप दीप होती है, हवन वाली है ना, अगरबत्ती, हवन की धूप दीप दिखाएं, अच्छे से पूरे कमरे में खुशबू करें। उसके सामने एक चार मुखी दिया लगाएं, फिर दूसरा एक चार मुखी दिया लगाएं, पहला हनुमान जी के लिए, दूसरा भैरव जी के लिए। आप अपना लाल आसन रख लें, ठीक, लाल वस्त्र पहन लें। उसको सारे जितने भी शस्त्र हैं देवी शक्ति के, भैरव जी के या जिसके भी आपके हैं, सबको किससे, कुमकुम से टीक दें। <clears throat> अब टीक दिया आपने उसको, फिर से एक बार धूप दीप अगरबत्ती दिखा दिए अपन ने। उसके बाद थोड़ा सा गंगा जल लें, ठीक। गंगा जल में एक लोटा गंगा जल में तीन बार तुलसी की पत्ती तोड़ करके डालें। मंत्र है तुलसी की पत्ती तोड़ने का, त्राही माम त्राही माम वन पत्राय नमा, रक्षा करो रक्षा करो रक्षा करो। अनामिका उंगली और अंगूठे की मदद से तोड़ें, उसको डाल दें। मंत्र एक बार फिर से आप सुन लीजिए, त्राही माम त्राही माम वन पत्राय नमा, रक्षा करो रक्षा करो रक्षा करो। फिर आपने डाल दिया, गंगा जल लेकर के सारे औजारों पर, शस्त्र पर छिड़का, ठीक, शुद्ध हो गए। खुशबू फिर से दिखाई, तीन बार खुशबू दिखा चुके हैं अपन ने, ठीक। अब आसन लगा के आप बैठ गए। आसन लगा के आप सबसे पहले आप अपने गणेश जी का वंदन करें, ठीक। गणेश जी ओम गण गणपते नमः, इसका जाप करें 108 बार। उसके बाद गुरु वंदन करें, गुरु नहीं है तो शिव वंदन करें ओम नमः शिवाय करके। और गुरु मंत्र आप धारण किए हुए तो बहुत अच्छी बात है, गुरु मंत्र करें। फिर उसके बाद कुल देवी, कुल देवता, ग्राम देवी, ग्राम देवता, इष्ट देवी, इष्ट देवता, छः लोग हो गए, ठीक, छः चीज़ें हो गई आपके पास। उसके बाद आपको ये शावर मंत्र सिर्फ और सिर्फ एक माला करना है, ठीक। मंत्र मैं आपको बताऊंगा लास्ट में इससे, लेकिन होगा क्या, पहले फ़ायदा सुन लो। फ़ायदा ये होगा इससे कि जब भी आप कोई भी चीज़ पीछे मारेंगे, साठ फलाना ढिमका कुछ भी शस्त्र औजार मारेंगे तो आपको खून नहीं निकलेगा। मेरे पास कई ऐसे लोग आते हैं, बोलते कि नहीं सवारी आ रही है, मैंने बाना लिया, त्रिशूल डाला तो मेरे को खून आ गया। तो ये सारी चीज़ें नहीं होंगी, ठीक। क्योंकि कई लोग आते हैं बोलते हैं कि गुरुदेव बाना डाले और खून निकलेगा, चप्पल पहने पैर पटके और खून निकल रहा है, तो ये सारी चीज़ें आज से बंद, नहीं निकलेगा एक भी खून, ठीक। और आपकी कला का प्रदर्शन भी होगा, आपकी जो दैविक शक्ति है, दिवाला है, दरबार है, उसका भी अच्छे से प्रदर्शन होगा और बहुत अच्छा रहेगा। तो मंत्र मैं थोड़ा सा बताना चाहूँगा, ओम नमो धार धार, ठीक, उसके आगे नहीं बताऊँगा। गरजो हनुमान वीर, संग भैरव की ललकार, शब्द चाचा पिंड काचा पिंड काचा, फुरो मंत्र ईश्वर वाचा। ये आपका मंत्र रहेगा। इसमें एक माला सिर्फ करना है आपको। जब उसके बाद जब आप ये सारी चीज़ कर लेंगे, ठीक, तब आपको क्या करना है, तब आपको ये करना है, उसको विधिवत उठा करके अलग अलग अच्छे से लाल कपड़े में लपेट करके फिर से वैसा ही रख दें, ठीक। और उसको ज़मीन पर दोबारा नीचे ना रखें, अच्छे कहीं जगह पर रखें। जब आपको उसका यूज़ करना हो, उसको मारने से पहले, चलाने से पहले उसके पैर पड़े हों, ठीक, शस्त्र है क्योंकि वो लोहे में तो स्वयं काली का वास होता है, फिर उसको आप यूज़ करें, ठीक। और कैसा भी यूज़ करें, कई लोग क्या करते हैं आजकल मैंने देखा, जैसे सांठ भी मार रहे हैं तो ऊपर ज़ोर से उठा रहे हैं, लेकिन नीचे लाते लाते लूम ले रहे हैं, लूप ले रहे हैं। वैसा लूप भी नहीं लोगे अगर आप ना, तो कितनी भी ज़ोर से मारोगे तो आपको नहीं लगेगा, ठीक। अब आते हैं कि आपको पूरा मंत्र कैसे मिलेगा। तो आप इसकी दक्षिणा राशि दे करके, जो कि आपको बता दी जाएगी माता मरही के मंदिर निर्माण हेतु, वो दे करके आप ये चीज़ कर सकते हैं। एक दिवसीय है, बहुत अच्छी चीज़ है ये। आशा करता हूँ आपको ये जानकारी पसंद आई हो। जय माँ मरही।